राजस्थान में आगामी दिनों में प्रस्तावित विधानसभा की सात सीटों पर उपचुनाव में गठजोड़ की राजनीति नहीं हुई तो तीन सीटों पर त्रिकोणीय मुकाबला होना तय है। प्रदेश में खींवसर, झुंझुनू, चौरासी, दौसा, देवली, उनियारा सीटों के Congress विधायक लोकसभा चुनाव में सांसद बन गए और सीटें खाली हो गई। वहीं सलूम्बर में भाजपा विधायक अमृतलाल मीणा और रामगढ़ में Congress विधायक जुबैर खान के निधन से सीट खाली हुई है। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं TheNagari News. लोकसभा चुनाव में नागौर में आरएलपी और डूंगरपुर बांसवाड़ा सीट पर भारत आदिवासी पार्टी से Congress का गठबंधन हुआ था। दोनों सीटों पर भाजपा को हार का सामना करना पड़ा था। दोनों दलों के विधायक के सांसद बनने से खींवसर और चौरासी सीट पर उपचुनाव होना है। वहीं सलूम्बर भी उदयपुर संभाग की आदिवासी बहुल्य सीट है, जब भारत आदिवासी पार्टी चुनावी मैदान में ताल ठोकेगी। Congress के बड़े नेताओं के बयान से फ़िलहाल लग रहा है कि दोनों दलों से गठबंधन को लेकर स्थिति तय नहीं है। वहीं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष madanrathore साफ़ कर चुके हैं कि सपने में भी अन्य दलों से गठबंधन कर चुनाव नहीं लड़ेंगे। फ़िलहाल ये गठबंधन को लेकर भाजपा Congress के आए बयानों से लगता है कि इस उपचुनाव में गठबंधन नहीं होगा। ऐसे में इन तीनों सीटों पर त्रिकोणीय मुकाबला होना लगभग तय माना जा रहा है। खींवसर में दो बार से आरएलपी जीतती आ रही है। 2018 के लोकसभा चुनाव में नागौर सीट पर भाजपा का आरएलपी से गठबंधन हुआ था। यहाँ खींवसर के तत्कालीन विधायक रहे hanumanbeniwal सांसद बने थे। इसके बाद उपचुनाव में आरएलपी के नारायण बेनीवाल ही विधानसभा चुनाव जीतकर विधानसभा पहुँचे। लेकिन बीते लोकसभा चुनाव 2024 में आरएलपी का भाजपा से गठबंधन टूटा, Congress के साथ गठबंधन हुआ, फिर खींवसर से विधायक बने बेनीवाल ही सांसद बने। या भाजपा Congress के साथ गठबंधन नहीं होने पर आरएलपी से त्रिकोणीय मुकाबला होगा। चौरासी में भारत आदिवासी पार्टी के विधायक rajkumarroat लोकसभा में डूंगरपुर बांसवाड़ा से Congress गठबंधन के बाद सांसद बने। चौरासी सीट पर वो दूसरी बार जीत पहले विधायक बने थे। ऐसे में यहाँ भारत आदिवासी पार्टी तीसरी ताकत है। सलूम्बर में विधानसभा चुनाव में भारत आदिवासी पार्टी का प्रत्याशी पचास हजार से ज्यादा वोट लेकर गया था। ऐसे में यहाँ भी उनका प्रत्याशी आना तय है। वहीं झुंझुनू में राजेंद्र गोड़ा रोचक मुकाबला बनाने की तैयारी में जुटे हैं। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TheNagari News. शुक्रिया।